हलो एस्पिरेंट्स, वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल, आज हम पढ़ेंगे खेडा सत्याग्रह के बारे में सो हमने पढ़ना स्टार्ट किया था गांधी जी इन इंडिया में कैसे हुई उन्होंने कौन-कौन से सत्याग्रह में पार्टिसिपेट किया जिससे उन्हें नैशनल मुवमेंट में एंट्री मिली तो हमने पढ़ा था कि चंपारन सत्याग्रह और एहमदाबाद मिल तो कहानी कहां से start होती है कहानी होती है drought से start 1918 के मतलब आकाल पड़ा 1918 में जिससे क्या हुआ crops failed in kheda district of gujarat जितने भी खेती थी या crops थी फसलें थी वो fail हो गई मतलब वो अच्छे से उगी नहीं कहां पे kheda gujarat में now अब होता क्या है according to the revenue code if yield is less than one-fourth of the normal produce farmers को remission मिलता है यह एक revenue code होता है इसमें क्या होता है कि अगर आपके खेती जितनी आपके total normal खेती होती है उससे अगर one-fourth से भी कम है ठीक है अगर माल लिजी आप 100 kgs production करते हैं महीने में और अगर आपके खेती किसी महीने में 25 kgs से भी कम हुई तो farmers को माफिय जाती है उन्हें कोई rent ने देना पड़ता कोई dues ने देने पड़ते कोई tax ने देना पड़ता है उन्हें बिल्कुल mafia हो जाती है जो भी खर्चे होते है इसे टेक्स गयरा है इनसे mafia हो जाती है तो यह concept था अब क्योंकि खेती हुई नहीं तो उनको mafia मिलना ही चाहिए थी remission म बहुत दुखी हो गए कि अब हम कैसे देंगे जब हमारी खेती नहीं हुई तो हम taxes कैसे भरेंगे तो गांधी जी ने पीजेंट्स का ये दुख समझा और उन्होंने कहा to withhold the revenue कि पैसों को आप रखे आपको revenue को संभाल के रखे आपको किसी को कुछ payment करने की ज़रवत नहीं ह अब गांधी जी ने उसके बाद कोई action नी लिया कुछ नहीं किया बस उन्होंने withhold करने के लिए कहा जो भी आपका revenue था प्लस धिरे धिरी बात इतनी फैल गई कि authorities ने जो है गांधी जी के influence में आके उन्होंने secret instructions पास की मतलब ऐसी बात फैला दी लोगों में that only those who could afford to pay should pay वो अब हम पढ़ेंगे gains हमें फाइदा क्या हुआ हमने चंपा रन सत्यागरह पड़ा हमने एहमदाबाद मिल स्ट्राइक पड़ी हमने खेडा सत्यागरह पड़ा यह तीन ऐसे सत्यागरह यह स्ट्राइक आप कह सकते हैं जिसे गांधी जी को entry मिली है national moment में ठीक है तो इस सबस हो चाहे masses हो सबको समझ आ गया ठीक है गांधी जी के non-violence वाली जो टेकनिक थी सबको समझ आ गई second फाइदा क्या था gain क्या था profit क्या था strength and weakness of masses अब गांधी जी masses तक पहुँच गए थे यानि जो आम जंता थी वहां तक पहुँच गए थे उनके core तक पहुँच गए थे उनकी strength को समझ गए थे उनकी weakness को समझ गए थे ठीक है अगर आप देखना चाहते हैं चंपरन सत्याग्रह और एहमदाबाद मिल स्ट्राइक की वीडियो उनका लिंक पैने description box में दे दिया है आप वहां पे जाकर देख सकते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आपको पहले ही बता है क्या करना है जल्दी से कर दीजे चैनल को subscribe so that मैं जैसे कोई वीडियो प्रोट करूँ आप तक एकदम से notification पहुँच आए आपको bell icon को प्रेस करना है आपको वीडियो को like भी करना है और आपको वीडियो को share भी करना है अपने friends के साथ उन सब के साथ जो की government exams के लिए prepare कर रहे हैं और जो भी modern history, modern India, national movement ही सब चीज़ें पढ़ना चाहते हैं क्योंकि मेरे चैनल पर आपको general studies related हर इक चीज मिल and that's it and see you soon